लोकसबा चुनाफ के पहले चुरन के वदर्ब की सीटों पर मंगलबार को उमिद्वारों ने नामांकन दाखिल किया नागपुर में कॉंग्रेस उमिद्वार विधायट विकास ठाकरे ने नामांकन से पहले सम्विधान चौक पर जोरदार शक्ती प्रदर्शन किया उनके साथ कॉंग्रेस राकापा, आमागनी पार्टी और कम्यूनिस्ट पार्टी के पताधिकारी और कारिकर्ता भी थे ठाकरे और कॉंग्रेस पताधिकारी ने सम्विधान चौक पर डॉक्टर बावस साब अम्बेटकर के पृतिमा पर माल्यारपन किया सम्विधान चौक से आकाश्वानी तक निकली रैली में हजारों लोग शामिल हुए नामांगन जमा करते इस समय कॉंग्रिस प्रदेश अद्यक्षुन नाना पटोले विदान सवामे नीता प्रतिपक्ष विजबरे टिवार पूर्वा मंतरी सुनील केदार और राकापा शर्तपवार गुट के नेता पूर्वा ग्रह मंतरी और अनिल देश मौक का मौजूद थे ठाकर ने रैली को संबोधित करते हुए कहा कि मैं पाचे के विश्पास पर खरा उतरूँगा मैं चुनावी लडाई के लिए पूरी तरह तयार हूँ नागपुर के मुद्दो को लेकर जन्ता के बीच जाऊंगा नामांगन भरने के बाद ठाकर ने ये भी कहा कि ये तानाशाई के खिलाफ लोकतंतर बच्वाने की लडाई है उन्होंने जीत का दावा करते हुए कहा कि नागपुर कॉंग्रेस का गढ़ रहा है और इसे हर हाल में फत्या करना है कारिकरताओं को अभी से काम पर लग जाने का आवान किया नामांगन की दौरान ठाकरे के साथ कॉंग्रेस के सबी कुटों के नेता दिखाए दिए के अतुल कोटेचा गिरीश पांडव प्रफुल गुर्दे पाटल प्रशांत धवर मैला कॉंग्रस की संगिता तल्मले नेस अली राकापा के निता अनिल देश्मौक दुनेश्वर पेठे पूर्वा बदायक प्रकार श्रकश्र गजबी शवसेना अबाठा वदायक जो नय की प्रतिक्षा में है पिछले 10 साबर में जो मोधी सरकार ने जो देश को खराश करने का काम किया है इस देश की लोकशाही ये देश के विरोधी पक्षिक फतम करने का काम किया है कई लोगों को जेरने डाला है कई लोगों को पकड़कर सरकार ही गिराई है और ये न करके कोई विरोजी पक्षन ही रहेंगा सिप मैं अकेला रहूंगा इस भुक्षी का में नरेंग्र जी मोदी है और सारे देश की जंता इनके खिलाव है सारे देश के परक्षे एक साथ लोक्षाही बचाने के लिए सभीदान बचाने के लिए यह चुनाव लड़ रहे हैं यह वृचारजारा का चुनाव है एक तरप की विचारजारा है जो बोलती है कि हम सभीदान बदाआना है कांग्रेसार करके हम सभीदान बदाएंगे और कॉrit करना था देश लोक्षाह देश में लोक्षाही सबित सब्सक्राब रठना है आम आदमी को नेया दयसमिती है मादम लगता है कि जो भी जनब रितिनीदी चुन कर आएंगा दस साल पहले इस नाकपुर में चार बार सांसर्च विलास पुत्यमार साथ थे विलास राव जी देश्मों के राज्य के मुक्तेमंतिय थे मैं भी इस शहर का उस जमाने में मेर रहा करता था इस शहर में विकास की सुर्वात किस्मेगी 3.5 करोड के IRDP की योजना इस शहर में लाके यह सुंदर शहर बनाया टॉप 30 सिटी में इस शहर का नाम आया आज नामा गदर सुटाबर का दे रहा है काई पगा यह विचाराची लडाई आए नापपूर हे जाहे एक कॉंग्रेच चा विचाराची शहर में राहली लाहे आनि आता जावा विचाराची लडाई शुरू जाले लिया ते इता कॉंग्रेच साथ विजय माविकास ओन गलाई जर्डा और ईजजय माविकास अग्राची लडाई नापगर करेची लिवतिदी लिया खिता थे लूसाराची लाहे है आज नागपुर मदे सगे रस्ते खुद लेगे लिए सगे ट्राफिक जाम है जाम है विकास आवो तेनी चर्चास करूने नहीं तो चन्ना अर्चक निर्मान होई लसा हमसा सला चन्ना है एक पन दोनादार सवधा मदे मोदी जी नी जी आश्वाशन या देशाचा जनतेला द पंद्रा लाग रुबे घरी बाच्या खाचाता को कागले नहीं करी चितकर आन्चे कर्ण माफ करो अज़े बात नहीं आज अपला देश आप एरोजगारां तेश निर्मान करना चाता हाओ और शामादे तो मानस निर्मान करना पूर्ण केला पेरोजगारी सिगेला पोसली खाने के शौकिनों के लिए खुश खबर हादरबादी authentic flavor अब चंदरपुर में भी जी हादरबाद स्वाद family restaurant जहाँ पा सकते हैं हादरबाद का ओरिजिनल टेस्ट हादरबाद दम बिर्यानी वेज नॉन वेज करी साउट इंबियन नाश्टा चाइनीज तंदूरी कबाब इरानी चाय बादाम मिल्क और भी बहुत लजीज़दार खाना इंडोर और आउटडोर में फामिली के साथ बैठने की उत्तम ववस्था और सर्वोत्तम सर्विस वो भी एकदम किफायती दामों में हमारे यहाँ पार्सल और पार्टी के भी ओर्डर लिये जाते हैं एक बार अपने मित्र और परिवार के साथ अवश्य पधारे आप दोबारा जरूर आएंगे यह हमारी गारंटी हैदराबाद स्वाद सामली रेस्टोरेंट ऑथंटिक हैदराबादी फ्लेवर नियर क्रोमा शोरूम नागपुर रोड संधरपुर अमारिका के मारी लैंड में एक कारगो जहास की टकरानी से फ्रांसे स्कॉर्ट की ब्रज ढह गया न्यूँ यॉक टाम्स के मताबिक गटना अमारी की समय अनुस्तार रात करीब देर बजे होई पुल से टकरानी के बाद जहास में आग लग गई सिंगापूर के जंडे बाला ये जहास श्रुलंगा की रासदानी को लंबो जा रहा था शिप मेरेजमेंट कंपनी सिनर्जी मरीन ग्रूप ने बताया कि दो पालेट समेत सभी 22 क्रो मेंबर्स भारते थे इनमें से कोई भी घाल नहीं हुआ इसे रवाना हुए कुछ ही समय हुआ था ये 22 अपरल को श्रुलंगा पहुचने वाला था जहास का नाम दाली है पुल डहने की वज़े से इस पर मौझूद कई गाडिया और लोग पानी में गिरे फायर डिपार्टमेंट के मुदाबिक अब तक साथ लोग लापता हैं दो लोगों को पानी से निकाला गया इनमें एक की हालत गंभीर है पानी में गिरे लोगों की जान बचाने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है मारी लाइन के ट्रांस्पोर्ट सेक्रेटरी ने बताया कि हाथसे की वक्त कई कर्मचारी भी ब्रिज पर मौझूद थे वो रेपेरिंग से जुड़ा कुछ काम कर रहे थे अब तक ही साफ नहीं हो पाया है पुल पर कितने लोग मौझूद थे वे अब किस स्थती में है ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मताबिक मारी लाइन ट्रांस्पोर्टेशन अथार्टी ने बताया कि ब्रिज पर हाथसे के बाद सभी लिंदेन बंद कर दी गई है और ट्राफिक रोक दिया गया डाली जहाज 948 मिट लंबा था फ्रांसिस की ब्रिज को 1977 में पैट्रास को नदी के उपर बनाया गया इसका नाम अमारीका कराश्चार लिखने वाले फ्रांसिस स्कॉर्ट के नाम पर रखा गया है रुस्वान को गवाई कुनाचा मोठानी उतारा काढ़ला लगिन घाई सुचु न देई खरे दिने पना काढ़ला खरे दिला वरसी धीने उचाहनवा अनला बांधला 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 separate कर्मे कुंधी द्राणीछ प्र सबस्था बांधला बांधूर विए तरश्यक प्याए आयाओ